Hello and welcome all of you, I am doctor Varun Wasil और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे नी x ray के बारे में। जब भी आपको नी की प्रॉब्लम आती है तो डॉक्टर, फिजियोथेरेपिस्ट सबसे पहले आपका नी का x ray करवाते हैं, क्योंकि उसमें काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। अब x ray में हमें हमने कौन सी तीन Findings हैं जो हर एक के x ray में जो है बहुत ज़रूरी है देखना और हर एक के x ray में ऑलमोस्ट आती आती हैं, तो इससे हमें घबराने की ज़रूरत नहीं होती है। अब तीन Findings कौन सी है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली फाइंडिंग आती है जो x ray में लिखी होती है वो है Medial joint space reduced. अब मीडियल स्पेस कौन सी होती है? इस तरफ वाली। अब हम अगर नी का x ray ऐसे लगाएं तो इस तरफ वाली जो स्पेस होती है जो हमारी फिबुला के ऑपोजिट वाली, यानी कि फिबुला वाली साइड वो लेटरल साइड हो गई और जो टिबिया वाली साइड है वो है हमारी मीडियल साइड। तो हमने यहाँ देखना है क्योंकि फिमोरल कॉन्डाइल यानी कि फीमर बोन और टिबिया बोन, इसके बीच में जो स्पेस होती है जब ये कम हो जाए इसको हम बोलते हैं Medial joint space reduced. यहाँ रिडक्शन ऑफ मीडियल स्पेस इस तरह की वर्डिंग लिखी होती है। यहाँ क्या लिखा होता है कि हमारा जो मीडियल कंपार्टमेंट है वहाँ पे हमारा जो स्पेस है वो रिडक्शन हो रही है। तो ये हम दो तीन वर्डिंग्स लिखी होती हैं रेडियोलॉजिस्ट ने। तो यहाँ पे सबसे हमने ध्यान देना होता है, इसको हम कहते हैं knee osteoarthritis. Osteoarthritis का मतलब होता है यहाँ जो हमारी स्पेस कम हो रही है, चाहे वो एज रिलेटेड हो या ज़्यादा वियर एंड टीयर की वजह से हो, ओवर यूज़ की वजह से हो, तो ये जो स्पेस होती है ये कम होने का मतलब होता है कि हमारा नी ऑस्टियोआर्थराइटिस शुरू हो गया है। तो हमें इसका सबसे पहले जो ऑस्टियोआर्थराइटिस की Findings होती है वो यहीं से शुरू होती है। तो जब भी आपकी स्पेस कम होती है तो घबराना नहीं है। इसके आगे आगे ग्रेडिंग होती है, वो आपको मैं आगे आने वाले वीडियोस में बताऊंगा कि किस तरह से देखी जाती है। फिलहाल के लिए हमने ये देखना है कि जॉइंट स्पेस रिड्यूस, ये होती है फर्स्ट फाइंडिंग। सेकंड फाइंडिंग हमने देखनी होती है, वहाँ साथ साथ लिखा होता है कि ऑस्टियोफाइट फॉर्मेशन। ऑस्टियोफाइट फॉर्मेशन होती है जब हमारे एबनॉर्मल बोनी ग्रोथ शुरू हो जाती है, चाहे वो फीमर पे हो, चाहे पटेला के आसपास हो, चाहे हमारी टिबिया के हो, आपको ना बोन के जैसे चोंच निकलनी शुरू हो जाती है, इस तरह से होती है, इसको कहते हैं ऑस्टियोफाइट्स। तो ऑस्टियोफाइट फॉर्मेशन का मतलब होता है कि जॉइंट है वो वियर एंड टीयर कर रहा है, बोन टू बोन फ्रिक्शन हो रही है, इंस्टेबिलिटी काफ़ी है, जहाँ पे वेट आना चाहिए वहाँ पे वेट नहीं आ रहा, हमारी बोन जो है वो आपस में घिस रही हैं, इसलिए वो जो हमारा जो एबनॉर्मल बोन ग्रोथ है वो हो रहा है इंस्टेबिलिटी की वजह से। एक ये हमने फाइंडिंग जो ऑस्टियोफाइट फॉर्मेशन है ये देखना होता है। थर्ड इंपॉर्टेंट फाइंडिंग आती है पटेलर स्पेस के। पटेला जो होता है हमारा, वैसे तो इसके दो तीन व्यूज़ हम लेते हैं, एक तो एपी व्यू, एक होता है लेटरल व्यू, एक होता है स्काई लाइन व्यू। तो पटेला को सबसे अच्छा देखने का व्यू होता है स्काई लाइन व्यू। अब पटेला की जो इस तरह से पोजीशनिंग होती है, अगर हम एपी व्यू देखें तो इस तरह से सेंटर में होना चाहिए। अब जब ये सेंटर में ना होके लेटरल साइड शिफ्ट हो जाता है या मीडियल साइड शिफ्ट हो जाता है, मोस्टली ये लेटरल साइड ही शिफ्ट होता है, क्योंकि वीएमओ मसल की जो वीकनेस होती है वो उसको लेटरल साइड जो आ, हमारा जो लेटरल कंपार्टमेंट है, लेटरल साइड वाला चीज़ है, वो उधर को शिफ्ट हो जाती है अगर वीक हो हमारा वीएमओ मसल, क्योंकि वो उसको होल्ड नहीं कर पा रहा मीडियली, तो इसलिए वो लेटरली शिफ्ट हो जाता है। तो इसलिए Patellofemoral syndrome के लिए स्काई लाइन व्यू होना ज़रूरी है।
यहाँ लेटरल व्यू से भी पता लग जाता है कि पटेला जो है वो फीमर के ऊपर काफ़ी जो है फ्रिक्शन कर रहा है, उसकी ग्लाइडिंग प्रॉपर नहीं हो रही है। तो ये है हमारा हाइट एडजस्टेबल नेक पिलो। अब ये देखिए यहाँ पे अब आपको वॉल दिया गया है, इसके साथ आप अगर आपको साइड पे सोना है और हाइट इंक्रीज चाहिए तो आप इसको स्क्वीज़ करके इसकी हाइट को इंक्रीज कर सकते हैं इस तरह से। अब आपको फील होगा कि आपका जो पिलो है वो ऊपर की ओर आ रहा है। और जब आपने हाइट डिक्रीज़ करनी है, आपको लगता है कि सीधा सो रहे हैं तो हाइट थोड़ी सी कम चाहिए, तो आप इसको नॉब को हल्का सा वॉल को थोड़ा सा कम करके इसकी हाइट को डिक्रीज़ कर सकते हैं। अब देखिए इसमें से आपको फील होगा कि जो हमारा जो पिलो है अब वो नीचे की ओर जा रहा है। तो इस तरह से हम हाइट डिक्रीज़ भी कर सकते हैं। तो ये फर्स्ट पिलो है जो हाइट एडजस्टेबल है, तो इसको ऑर्डर करने के लिए नीचे लिखे नंबर पर जाके ऑर्डर कर सकते हैं, या हमारी जो वेबसाइट है sukoonphysicaltherapy dot com, वहाँ पे डायरेक्टली इसको बाय कर सकते हैं आप। तो बेसिकली हमने यही तीन फाइंडिंग्स जो हैं मोस्टली जो ऑस्टियोआर्थराइटिस के पेशेंट होते हैं, नी पेशेंट्स होते हैं, उनके लिए देखनी होती है। बाकी आपकी बोन को क्वालिटी देख के वो ऑस्टियोपोरोसिस का भी अंदाज़ा लगाया जाता है कि इसमें कैल्शियम कम लग रहा है, तो ऑस्टियोपोरोसिस भी लिखा हो सकता है। बाकी हमारा डीजनरेटिव Knee Osteoarthritis जो है वो लिखा होता है, ऑस्टियोआर्थ्रोसिस भी लिखा हो सकता है। तो ये तरह की जो Findings होती है नी एक्सरेज में आती हैं। बाकी आपको अगर कोई कहे कि मुझे इसमें लिगामेंट टीयर है, मेनिस्कस टीयर है और एक्सरे देख के आपको बताए, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि एक्सरे में ये चीज़ें हमें नहीं दिखती, ये चीज़ें एमआरआई में दिखती हैं। एक्सरे में हम एक अंदाज़ा लगा लेते हैं आपकी हिस्ट्री लेके कि अगर आप गिरे हो या पैर मुड़ा है और एक्सरे में कुछ नहीं आया और बोनी कोई हमें लीजन नहीं है, यानी कि बोनी इंजरी कोई नहीं हुई, तो हम अंदाज़ा लगाते हैं कि सॉफ्ट टिश्यू इंजरी हुआ होगा। पर हम एक्सरे देख के ये कंफर्मेशन नहीं हो सकता कि हमें मेनिस्कस टीयर हुआ है या हमारा एसीएल टीयर हुआ है। हाँ, बोन की जो वो होती है, जो जॉइंट है, अगर वो बड़ा बड़ा सबलक्सेशन हो रही है या उसकी डिसलोकेशन हुई है या हमारा जो जॉइंट है बड़ा लूज़ हो गया है, उससे हम फिजिकल टेस्ट से पता कर सकते हैं। पर एक्सरे में हमें सिर्फ जॉइंट्स और बोन्स दिखती हैं, इसके अलावा हमें कुछ नहीं दिखता। तो सॉफ्ट टिश्यू के लिए आपको अगर इंजरी है तो एमआरआई के लिए जाइए। बेसिकली हमने ये तीन Findings जो है वो देखनी है नी x ray में। आपको मैंने बता दिया कि किस किस तरह से ये आती हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, सबके साथ शेयर कीजिए। नी के जितने भी पेशेंट हैं उनको सबको समझ आनी चाहिए कि knee x ray में हमें क्या क्या आ सकता है और हमें किस चीज़ से घबराना बिल्कुल नहीं होता। इसी तरह से नेक्स्ट वीडियो मैं बनाऊंगा जिसमें मैं आपको स्पाइन के रिलेटेड बताऊंगा कि उसमें कौन कौन सी कॉमन Findings होती हैं जिस पे हमें ध्यान देना होता है, तो इससे भी आपको पता लग जाएगा। नी के रिलेटेड कोई भी आपको प्रोडक्ट चाहिए, जो एक्सरसाइज प्रोडक्ट्स हैं, नी बॉल है जिसमें हमें रेजिस्टेंस लूप है, फोम रोलर या नी पिलो है रात को सोने के लिए, अगर आपको ऐसा कोई प्रोडक्ट चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट पे जाके sukoon physical therapy dot com पे उसको ऑर्डर कर सकते हैं, या नीचे लिखे नंबर पे जाके कॉम्बोज भी ऑर्डर कर सकते हैं, या आपको डायरेक्टली आप व्हाट्सएप मैसेज करके ऑर्डर कर सकते हैं। मुझसे वन टू वन कंसल्टेशन के लिए नीचे लिखे नंबर पे जाके आप व्हाट्सएप पे अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। उसकी छोटी सी फीस है, उसको पे करके आप मुझसे वन टू वन कंसल्ट कर सकते हैं। Have a nice day, take care of yourself.